हेलो स्टूडेंट्स, आज हम N C R T class eleventh English की poem the Laburnum top written by Ted Hughes को पढ़ेंगे और समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Ted Hughes की इस कविता में लेबर्नम ट्री और एक गोल्ड फिश के बीच आपसी संबंध का वर्णन है। दोनों का रंग पीला है, पेड़ अपने फूलों की वजह से पीला है और दिखने में काफ़ी खूबसूरत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The laburnum top is silent, quite still in the afternoon yellow September sunlight, a few leaves yellowing, all its seeds fallen. पहले श्लोक में कवि कहता है उसने एक लेबर्नम ट्री इसके पीले फूलों के साथ को देखा। राइटर के शब्दों में लेबर्नम पेड़ शांत है, पेड़ अभी जीवित है और सितंबर के दिन समय में मृत जैसा दिखता है, मरा हुआ दिखता है। यहाँ तक कि धूप भी पीली है, जैसा कि पतझड़ का समय है। पेड़ के पत्ते पीले हो गए हैं और इसके बीज गिर गए हैं। इस श्लोक में कवि बार-बार जो है पीले रंग की छवि का उपयोग करता है। पहले पेड़ के फूल पीले होते हैं, फिर इसके पत्ते भी पीले हो गए हैं और सूरज की रोशनी भी पीली है। पीला रंग सुंदरता का प्रतीक है, फूलों की वजह से जो बीज के रूप में गिर गए हैं। मृत्यु पीले पत्तों के कारण के साथ-साथ मौन, बारिश या हवा के बिना दिन का समय। पूरे छंद में कवि लेबर्नम पेड़ की दयनीय स्थिति का वर्णन करने की कोशिश कर रहा है, जो शांत है, मर रहा है और बिना बेच, बिना बीज बेकार है। Till the goldfinch comes with a twitching chirrup, a suddenness, a startled, startlement at a branch end, then sleek as a lizard and alert and abrupt, she enters the thickness and a machine starts up of chitterings and a tremor of wings and trillings. The whole tree trembles and thrills. It is the engine of her family. She stokes it full, then flirts out to a branch and showing her bared face, identity mask. हालांकि मौत का दृश्य जल्दी ही बदल जाता है जब गोल्डफिंच चहकता हुआ उस पेड़ पर आता है। गोल्डफिंच एक चमकीले पीले रंग का पक्षी है। छोटी चहकती आवाज़, पेड़ की एक शाखा के चोर पर छोर पर बैठकर पक्षी काफ़ी एहतियात बरतता है और अचानक तेज हलचल करता है। शायद ये किसी भी खतरे की तलाश में है जो वहाँ हो सकता है।
यह तब लेबर्नम ट्री की मोटी छाल में आसानी से चला जाता है, लेकिन सतर्क सतर्कता के साथ। अचानक ऐसा करता है जैसे वह पेड़ में प्रवेश करती है, उसका घोंसला लेबर्नम ट्री के अंदर होता है। जल्द ही चहचहाहट की आवाज़ें तेज हो जाती हैं। यहाँ मशीन की छवि पक्षी के बच्चों को संदर्भित करती है। एक मशीन शुरू होने पर बहुत शोर करती है। इसी तरह जब युवा पक्षी अपनी माँ को देखते हैं तो वे मशीन की तरह चहकने लगते हैं, अपने पंखों को तेज़ी से खुशी में झपटते हैं क्योंकि उनकी माँ भोजन लेकर आई है। वे भूखे होने के साथ साथ अपनी माँ के ना आने से बहुत दुखी थे। अब पूरा अब पूरा पेड़ कांपता है और माता पक्षी और उसके युवा लोगों के कारण रोमांचित होता होता है। कवि शायद ये महसूस करना चाहता है कि एक मृत पेड़ कैसे जीवित हो जाता है, क्योंकि इसने पक्षी और उसके युवाओं को जगह दी है, पक्षियों को आश्रय मिला है और बदले में पेड़ को जीवन मिला है। इस प्रकार गोल्डफिंच उसके परिवार का इंजन है, जिसमें लबर्नम पेड़ भी शामिल है। कवि के अनुसार ये उन्हें ईंधन से भरता है, यानी यह युवाओं को भोजन देता है और पेड़ को रोमांचित करता है। ऐसा करने के बाद वह फिर से एक शाखा के लिए उड़ान भरती है। केवल उसका गहरे रंग का धारीदार चेहरा पीला दिखाई देता है और इसलिए वह पेड़ की पीली पत्तियों में अदृश्य हो जाता है। Then with eerie delicate whistle chirrup whispering she launches away toward the infinite and the laburnum subsides to empty. पेड़ के शाखा अंत तक पहुँचते पहुँचते ये अजीब लेकिन मधुरता से चहकने लगता है और फिर अनंत की उड़ान भरता है। अनंत यानी आकाश। इसके बाद लबर्नम ट्री फिर से मौन हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज हमने ये पोयम पढ़ी है, the Laburnum tree, written by Ted Hughes. अब आगे भी इसके हम और चैप्टर लाएंगे। अगर आपको ये हमारी पोयम अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल प्रिपरेशन सर्किल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। आगे भी इसी तरह के हम वीडियोस लाते रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत शुक्रिया।